Hello everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे हम यूपी ट्रिपल एस आयोग के द्वारा आयोजित हुई परीक्षा, मुख्य सेविका भर्ती परीक्षा 2022 के DV रिजल्ट के बारे में कि कब तक आपके DV रिजल्ट आएँगे। और अब आप सबको एकजुट होने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। जितने भी अभ्यर्थी इसमें जुड़ी हुई हैं उनको सब पता होगा कि आप लोगों के द्वारा जो है अभी बाय जुलाई में पंद्रह जुलाई को जो है प्रयागराज में धरना हुआ था और लेकिन उसमें बहुत सारी संख्या में सब लोग उपस्थित नहीं होने के कारण बहुत ज़्यादा वो मीडिया में नहीं आया। लेकिन अब 22 जुलाई को जो है लखनऊ में फिर से धरना के लिए बात की जा रही है ताकि आपका की बातें वहाँ तक पहुँच सके, मीडिया तक पहुँच सके और गवर्नमेंट इस पर एक्शन ले और जल्द ही आपके जो है DV रिजल्ट जारी हो। समस्या इस बात पे आ रही है कि कोर्ट स्टे है, कब तक हटेगा ये नहीं पता। दूसरी बात, सबसे बड़ी बात ये है कि सब लोग इकट्ठा इसलिए नहीं हो पा रहे कि जैसे किसी के नंबर कम है तो वो सोच रहे हैं मेरे नंबर तो कम है, मेरा मान लो नहीं होगा तो क्या मतलब है कि मैं वहाँ पे जाऊँ। तो इतना समझ लीजिए कि किसी को नहीं पता है कि कम नंबर है तो होगा या नहीं, ज़्यादा नंबर है तो होगा कि नहीं, किसी को फिक्स नंबर नहीं पता होता। जहाँ पर भी आपको कट ऑफ या कोई चीज़ बताई जाती है तो एक अनुमानित होता है, ठीक है। अब आप ऐसा सोच के बैठ गए होंगे कि मान लो चलो मेरे तो 45 हैं, 50 है, मैं ना जाऊँ, मेरा पता नहीं होगा या नहीं, जो लोग शामिल हैं उनके ज़्यादा ही नंबर हैं, पर आपको कैसे पता कि कोई जो बता रहा है वो सही है कि उसके उतने ही नंबर हो। तो खुद पे भरोसा करिए, जितने लोगों के एग्ज़ाम हुए हैं आप सभी लोग को एक साथ आना चाहिए ताकि रिज़ल्ट तो जारी हो, तभी तो पता चलेगा कि हमारा हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये कैसे आप डिसाइड कर सकती हैं। तो इस वजह से आप सभी अभ्यर्थी जो इसमें हैं शामिल, आप सभी लोगों को जो है साथ देने की ज़रूरत है। सभी आपके जो भी मेंबर्स हैं और जो भी इसमें ग्रुप में हैं सभी लोग को। तो बात कर लेते हैं कम नंबर है या ज़्यादा नंबर है, सभी लोग एक साथ आइए। कोर्ट स्टे की रही बात, कब तक हटेगा, तो कोर्ट की न्यू अपडेट अभी तक नहीं हुई है। वहाँ पर साइट पर आप देखे होंगे अभी हाई कोर्ट की जो वेबसाइट है वहाँ पर न्यू जो डेट है उसके लिए अभी वहाँ पर शो नहीं कर रहा है, ठीक है। पहले था कि 19 को हो सकता है पर नहीं था, 12 को आपको पता ही था कि हड़ताल की वजह से सुनवाई ही आपकी नहीं हुई है। तो आने वाले वीक में, मतलब अब मंडे से, मतलब आप 22-23 जुलाई तक हो सकता है कि आपको डेट मिल जाए और ये क्लियर भी हो जाए स्टे। जिस तरीके से आप लोग भी एक्टिव हैं उसी तरीके से जो संविदा कर्मचारी हैं वो भी एक्टिव है। आपने देखा होगा कि मीडिया में भी उनकी बातें आ रही हैं कि किस तरीके से वो लोग भी अपनी मांगों को रख रहे हैं। देखिए, रोज़गार की ज़रूरत सबको है, सभी आगे आएंगे। तो जिसको अब इतने साल से इंतज़ार कर रहे हैं, सभी भर्ती परीक्षाओं को देख लीजिए, खास तौर से यूपी ट्रिपल एस सी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की जितनी भी परीक्षाएँ हो रही हैं वो पहले तो विज्ञापन तो आसानी से आ जाता है, उसके बाद एग्ज़ाम कराने के लिए सबको जो है प्रोटेस्ट करना पड़ता है कि एग्ज़ाम की डेट आए, फिर एग्ज़ाम की जब डेट आ जाती है तो डीवी के लिए होता है, फिर वो आ गया तो उसके रिजल्ट के लिए, मतलब हर एक काम के लिए मेहनत कैंडिडेट को ही करना है, पढ़ना भी है अलग और साथ साथ इस सब के भी मेहनत करने है कि आपके रिजल्ट जारी हो। तो डीवी रिजल्ट आपके जो है परिणाम अब तक आ जाने चाहिए थे, क्योंकि जो कैलेंडर वायरल हुआ था आपने देखा होगा, फिलहाल आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट पर तो नहीं आया था, लेकिन जब मीटिंग हुई थी योगी जी से तो लोगों ने जो वायरल किया था वहाँ पर देखा होगा सितंबर लास्ट सॉरी आपके नवंबर दिसंबर में फाइनल रिजल्ट देने की बात कही गई है, लेकिन कोर्ट स्टे के बारे में भी वहाँ बताया गया है। तो अगर ये चीज़ें जल्दी होंगी तभी आपका रिजल्ट जल्दी आएगा। अब बात कर लेते हैं कि इसमें कुछ पॉइंट हैं जो जिससे आपकी वजह से शायद आप शामिल ना हो पा रही हो, तो मैं क्लियर कर दूं। जैसे सेफ स्कोर क्या रहेगा, जान लीजिए यूपी ट्रिपल एस सी कोई भी परीक्षा कराता है, ट्रिपल एस सी से जो भी परीक्षाएं होती हैं, पहले तो डीवी की कट ऑफ अलग होती है, ठीक है, उसके बाद फाइनल कट ऑफ अलग होती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि डीवी में ज़्यादा लोगों को ये बुलाते हैं, उसके बाद फिर फिक्स जितनी सीटें हैं, जैसे छब्बीस सौ तिरानवे पद है तो उतने ही लोगों का सिलेक्शन होना है, लेकिन आपको पता है कि आठ हज़ार सात हज़ार इतने लोगों को लगभग ये बुला लेंगे टाइपिंग सॉरी आपके जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो बाकी लोगों को तो हटाना ही है। तो इस वजह से डीवी की जो कट ऑफ होती है और जो फाइनल कट ऑफ होती है उसमें अंतर होता है, वो ज़्यादा बढ़ जाता है। जितना भी अभी तक देखा गया है, जैसे मान लीजिए किसी परीक्षा का कट ऑफ, हम इस परीक्षा के लिए नहीं बता रहे हैं, मान लीजिए कि कोई परीक्षा है जो कि सौ नंबर की परीक्षा थी, वहाँ पे पचास नंबर गया डीवी का कट ऑफ, तो जब डीवी का कट ऑफ पचास है तो ये मान के चलिए कि जब फाइनल रिजल्ट इनका आएगा कम से कम इससे सात आठ नंबर अगर आपका ज़्यादा आ रहा है, मान लीजिए आपने फिफ्टी एट पाया है या आपके फिफ्टी सेवन स्कोर कर रहे हैं, फिफ्टी फाइव स्कोर कर रहे हैं या साठ नंबर आ रहे हैं आपके आपके अकॉर्डिंग आंसर की से मिलाने के बाद, तभी आपका फाइनल सिलेक्शन होता है। कोई भी जो भी अभी तक रिजल्ट जारी हुआ सब में यही एक एवरेज रहता है कि जो डीवी का कट ऑफ आया है वो फाइनल रिजल्ट के कट ऑफ में जो है पाँच से छः नंबर या उससे ज़्यादा ही नंबर का होता है डिफरेंस की फाइनल कट ऑफ उतनी मेरिट हाई चली जाती है, ठीक है। तो डीवी में तो मौका मिल सकता है, ये भी तो हो सकता है कि सारे लोग वहाँ उपस्थित ना हो, और यहाँ पर तो इसके भी प्रॉब्लम चल रही है कि सर्टिफिकेट को लेके किसी के पास कुछ है, मान लीजिए बीएससी होम साइंस है, किसी ने बीएड में वो सब्जेक्ट पढ़ लिया है, बाल विकास तो उसने फॉर्म भर दिया, किसी ने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है उसने भर दिया, तो इसमें भी है। और टोटल आप लोग हैं कितने जो इन्होंने परीक्षा दिया है, मैं उनकी बात करूँ तो पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार जो है अभ्यर्थी हैं इसमें टोटल जिन्होंने परीक्षा दिया है, ठीक है। आपको पता होगा इसमें से बहुत सारे अभ्यर्थी सभी एग्जाम में होते हैं कि ओ एम आर शीट पे गलतियां हो जाती हैं, तो उससे कुछ लोग बाहर हो जाएंगे, ठीक है। तो काफ़ी चीज़ें होंगी। तो कुल मिला के अगर बात करें तो मोटे तौर पे बात करें तो कुल मिला के मान के चलिए आप लोग बत्तीस हज़ार ही हैं टोटल, इससे ज़्यादा नहीं है।
ठीक है, बत्तीस हज़ार टोटल कैंडिडेट है, इसमें से आठ से दस हज़ार लोगों को जो है बुला लिया जाएगा डीवी के लिए। तो अगर मेरिट की बात करें तो बहुत ज़्यादा हाई मेरिट इसकी नहीं रहेगी। पहले भी मैंने अपने चैनल पर भी आपको चीज़ें सूचित की थी कितना रहेगा। देखिए final cut off और सेफ स्कोर की बात करें, अगर आप लोग 50 तक में हैं, 50 अगर 50, बावन, पचपन, पचपन तक में अगर जनरल कैंडिडेट आ रहे हैं, या तो आप ओबीसी के हैं 50 है, एससी हैं तो इससे भी पाँच नंबर कम कर लीजिए, तो इतने लगभग आपके हैं नंबर, तो आप सभी लोग सेफ जोन में हैं। लेकिन फाइनल जो कट ऑफ आएगी, जैसे ही आपका डीवी आएगा, अगर आप उससे मान लीजिए पाँच नंबर ज़्यादा है आपका, या छः नंबर या सात नंबर ज़्यादा है DV cut off से, आप तो मान के चलिएगा कि आपका फाइनल ज़रूर होगा। तो डीवी का सेफ स्कोर क्या होता है बता ही दिया आपको यहीं पर कि अगर 50 नंबर ओबीसी का डीवी है तो फाइनल मेरिट इसकी जाके छप्पन पर रुक जाएगी, या इससे ज़्यादा हो सकती है, या बहुत अच्छा किस्मत रहा तो 50 पर ही रुकी रह जाए। ठीक है, अगर जनरल की कट ऑफ पचपन है, जैसे मैंने बताया कि पचपन नंबर है तो आपका ज़रूर आएगा, मान लीजिए डीवी के लिए आपको कॉल होगी, लेकिन पचपन है तो मान के चलिए इनकी मेरिट बहुत उठ जाएगी तो बासठ हो जाएगी। ठीक है, बासठ साठ इतने तक एवरेज रह सकता है फाइनल डीवी के बाद जो आपके सेफ स्कोर होंगे इतने तक में। ठीक है, तो इसी तरीके से आपको देखने को मिलेंगी चीज़ें, और साठ बासठ नंबर ये आपका रहेगा final cut off के लिए। बाकी जो कैटेगरी वाइज है आप उसको कम कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए जनरल का मैंने बता दिया है कि फाइनल सिलेक्शन आपके 62 पे हो रहे हैं, तो ओबीसी का इससे चार पाँच नंबर कम ही होगा। ठीक है, उसके बाद एससी है तो उससे भी चार नंबर कम, एसटी है तो उससे भी दो तीन नंबर कम। ठीक है, इसी तरीके से ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की कट ऑफ लगभग सेम जाती है। ठीक, और इसमें मेल फीमेल की कोई बात ही नहीं है, तो पूरी गर्ल्स ही हैं, तो अलग से तो मेरिट निकलने का मतलब ही नहीं बनता। ये रही बात। दूसरी बात बात कर ले, ग्रेजुएशन में तीन वर्ष सब्जेक्ट नहीं था तो क्या करना होगा? कुछ नहीं करना होगा, सभी को लेंगे ये, क्योंकि टीचिंग भर्ती में भी ऐसा ही होता है कि आप देखे होंगे कि अगर आपका कॉम्बिनेशन सब्जेक्ट होता है, कोई भी आप सब्जेक्ट पढ़ते हो, तीन वर्ष तक कोई लगातार सब्जेक्ट नहीं पढ़ता, मतलब तीन सब्जेक्ट आपने चूज़ कर लिया है फर्स्ट ईयर में, उसके बाद आपको एक सब्जेक्ट मान लो छोड़ना होता है तो कोई आपने छोड़ दिया, वही छोड़ा जो कि इसमें मांगा था, जैसे समाजशास्त्र या बाल विकास या गृह विज्ञान, उसको नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, वहाँ ऐसा कुछ लिखा नहीं है, और टीचिंग जो भर्तियाँ होती हैं उसमें सबको ले लिया जाता है, तो ऐसा इसमें होगा। तो तीन साल नहीं है, एक ही साल पढ़ा है, दो साल ही पढ़ा है, तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। ठीक है, तो ये चीज़ें। अब ऐसी रही बात होम साइंस की, तो उनके लिए तो वो आयोग ही बताएगा, क्योंकि आर्ट के सब्जेक्ट को मांगा गया था तो कला वर्ग से था, तो जो बीएससी होम साइंस है वो साइंस वर्ग से आ जाता है। ठीक है, तो बाकी इसमें यही चीज़ें आपको बतानी थी कि अब आपको एक साथ आने की ज़रूरत है, आप सब एक दूसरे का सहयोग करिए, तभी जो है जल्दी से जल्दी, ऐसा नहीं है कि कोई सहयोग नहीं करेगा तो रिज़ल्ट नहीं आएगा, रिज़ल्ट तो आएगा ही, लेकिन अपने जो है कछुए की चाल से जिस हिसाब से चल रहा है उसी हिसाब से आएगा। आपको पता होगा टेक्निक कंबाइंड टेक्निकल सर्विस एग्ज़ाम हुआ विज्ञापन 2016 का था। अभी डीवी हो तो चुकी है, लेकिन सोचिए आठ वर्ष बीत गए, फाइनल रिज़ल्ट नहीं आया है। आप 2018 जेई का देख ही रहे हैं, लोग धरना दे ही रहे हैं। जितनी भी परीक्षाएँ होती हैं सबका यही हाल है, तो खुद के लिए मेहनत करनी पड़ती है आयोग में। अगर ये सुधर जाए तो बेहतर है। उसी के लिए अभियान चलाया गया था, लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट न उपस्थित होने के कारण उसका कुछ ज़्यादा असर देखने को नहीं मिला। तो यही सारी चीज़ें हैं कि आपको ध्यान रखना है और जितने भी लोग इसमें जुड़े हों सबका सहयोग करें और 22 जुलाई को पॉसिबल हो तो आप सब लोग इकट्ठा हों, ताकि आप, आपकी आपकी चीज़ है तो खुद के लिए तो करना पड़ेगा, ठीक है। और जिसको बहुत सारी समस्याएँ हैं, समस्याएँ सबके साथ हैं, जिसको बहुत सारी दिक्कतें नहीं जा सकते तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर एक साथ आएंगे तो ही रिज़ल्ट आपको जल्द देखने को मिलेगा। अगर आपका कोर्ट जो है केस लग गया, आपका फाइनल डेट आ गई कि बाईस तेईस में आपका लग गया, तो आप मान के चलिए कि स्टे हट भी सकता है, एक ही एक ही आपके जिस दिन सुनवाई होगी उसी दिन भी, ठीक है। तो इसी तरीके की चीज़ें थी जो आपको बतानी थी। अगर आपको मुख्य सेविका से संबंधित कोई भी डाउट हो, कोई भी चीज़ हो, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपको डिटेल जानकारी दे दी जाएगी, ठीक है। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम जल्द फिर मिलते हैं। जय हिंद।